दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक बार फिर हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था coercion, undue influence, misrepresentation and fraud, ये चार चीज़ हमने पढ़ा था पिछले लेक्चर में। हमने पिछले लेक्चर में ये बताया था कि हम नेक्स्ट लेक्चर में हम आएंगे डिस्टिंक्शन between के साथ और मिस्टेक करेंगे। तो मिस्टेक हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, जो भी, जो कि उसमें अलग-अलग पार्ट्स हैं, जैसे mistake of fact and mistake of law, ये सारी चीज़ मैंने डिस्कस किया था पिछले लेक्चर में कि कितने पार्ट्स हैं। इस लेक्चर में हम सिर्फ और सिर्फ करेंगे distinction between coercion and undue influence, दूसरा Fraud and Misrepresentation. मैंने क्या कहा था, सेक्शन Coercion कितना है, 15 नंबर। Coercion के बाद Undue Influence किसका आता है, 16 नंबर। 17 नंबर सेक्शन किसका है, Fraud, क्योंकि 17 पे खतरा था, और 18 नंबर Misrepresentation था। तो ये चार सेक्शन बैक टू बैक आप सभी को याद करने हैं, ठीक है। तो सेक्शन 14 क्या है आप सभी को याद होगा, फ्री कंसेंट कुछ पढ़ा था मैंने, ठीक है। तो फ्री कंसेंट को ही थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। देखो बेटा, the Indian Contract Act का जो फ्री कंसेंट है उसके बीच में डिस्टिंक्शन क्या है वो प-, पढ़ेंगे हम लोग। सबसे Coercion और दूसरा क्या है Undue Influence, इन दोनों के बीच में फर्क क्या है। एक तो पहली बात Coercion अगर देखा जाए तो Coercion क्या होता है बेटा, फिजिकली जो फोर्स करता है। फिजिकली फोर्स मैंने पिछले लेक्चर में बताया था। फिजिकल फोर्स मतलब क्या, आपको, अ, धमकी देना, आपको, अ, धमकी देकर कॉन्ट्रैक्ट करवाना, या आपको, अ, गन पॉइंट पे कुछ करवाना, मतलब फिजिकल फोर्स करता है, या आपके हाथ पैर तोड़ के ऐसा कॉन्ट्रैक्ट करवाना, है ना, या आपको घायल कर देना, ये सारी चीज़ क्या है, Coercion है। Coercion मतलब क्या, फिजिकली फोर्स करता है आपको उस चीज़ को करने के लिए मजबूर करता है। और दूसरा है Undue Influence. Undue Influence मतलब इमोशनल अत्याचार, जो घर वाले लोग हैं, पप्पा बेटे के साथ, मम्मी बेटे के साथ, मम्मी बेटी के साथ, है ना, टीचर स्टूडेंट के साथ, और आपने देखा होता डॉक्टर अपने पेशेंट के साथ, और बहुत सारे जगह देखा होगा जैसे ज-, जो पार्टी होती है सामने वाला, वो उसके ऊपर क्या कर सकते हैं, उसके विल के साथ खेल सकते हैं, उसके विल के साथ, है ना, मा-, उसकी इच्छा मनवा सकते हैं, उसके इच्छा उसके अनुसार नहीं उनके अनुसार चलना चाहिए। जैसे बाबा लोग को देखेंगे, बाबा और शिष्य उनके, तो उन सभी केस में क्या बोला जाता है, Undue Influence, that is called क्या, इमोशनल अत्याचार होता है। It means emotional मतलब मोरल और मेंटल प्रेशर। इमोशनल मतलब होता है मोरल और मेंटली प्रेशराइज किया जाता है। तो इन दोनों के बीच में एक एक डिस्टिंक्शन क्या होगा, नेचर ऑफ एक्शन क्या होता है। Coercion के अंदर बच्चा क्या हो गया, फ्री फिजिकल फोर्स, है ना, फिजिकल फोर्स होता है, और इसमें क्या होता है Undue Influence में मोरल और मेंटल फोर्स। हमने अभी जो पढ़ा वो था Undue Influence और Coercion, ठीक है। अब इसको हम पॉइंट को पढ़ रहे हैं, नेचर ऑफ एक्शन क्या है, फिजिकल फोर्स और थ्रेट।
The aggrieved party is compelled to make the contract against its will. अपनी इच्छा के विरुद्ध जो उसके हुआ है वो एग्राइव पार्टी, भाई दुखी आत्मा क्या कर सकती है अभी, भाई केस वेस कर सकती है, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है। इसलिए ये फिजिकल फोर्स है जिसके ऊपर ये हुआ है वो अपनी इच्छा के अनुसार उसके नहीं हुआ तो वो क्या कर सकती है, शू मतलब केस कर सकती है। और यहाँ पे मोरल और मेंटल प्रेशर, ये आपने देखा हो नेचर ऑफ एक्शन। दूसरा क्या है, involvement of criminal criminal action. अच्छा, बाबा अगर मम्मी पापा बच्चे के साथ फोर्सफुली बोलते बेटा शादी करना पड़ेगा आपको, या कुछ उससे कॉन्ट्रैक्ट करवा रहे हैं, या टीचर स्टूडेंट के साथ करवा रहे, तो वो उसमें क्रिमिनल एक्ट नहीं दिख रहा है भाई, वो क्रिमिनल नहीं माना जाता। Undue Influence में क्रिमिनल ही कहाँ से आ जाएगा भाई। लेकिन लेकिन किसमें, Coercion में भैया आएगा क्रिमिनल। क्यों? क्योंकि इसमें धमकी वगैरह देते, मारते, कमिट करते, कमिटिंग करते या थ्रेटनिंग, मतलब क्या, धमकी देते टू कमिट कि भैया ऐसा हम कर देंगे अगर तुमने जाके कोर्ट में गवाही दी तो हम तुम्हारे पूरे परिवार को खत्म कर देंगे, ऐसा धमकी दिया। तो ये सारी चीज क्या है, Coercion है। To commit and act forbidden by IPC. IPC मतलब इंडियन पेनल कोड, उसके तहत भैया ये गड़बड़ चीज है और गड़बड़ है, क्रिमिनल एक्ट माना गया है, तो उसमें क्या हो जाएगा, ये वॉइडेबल हो जाएगा। और जब वॉइडेबल क्यों होगा भाई, वॉइडेबल इसलिए होगा कि सामने वाली पार्टी के ऊपर डिपेंड करता है वो केस कर सकती है या नहीं कर सकती। तो डिटेनिंग और threatening to detain property unlawfully, इसमें क्या प्रॉपर्टी या कुछ कोई भी चीज क्या कर सकते हैं, अनलॉफुली वो चीज पजेस कर सकते हैं, ले लेते हैं या लेने की धमकी देते हैं, उसे हम बोलते हैं Coercion. नेक्स्ट, इसका डिस्टिंक्शन क्या है, criminal no such illegal act is committed और थ्रेट is given. कोई ऐसा इलीगल नहीं है भाई इसमें। मम्मी बेटे को बोलती बेटे शादी कर लो, ये इलीगल चीज है क्या? नहीं ना। प्रेशराइज करे बेटा अभी हम तो बूढ़े हो चुके हैं, हम तो मर जाएंगे, तुम शादी कर लो, है ना। तो ये क्या इमोशनल अत्याचार है, इसी का फायदा भारत में उठाया जाता है भैया। तो ये भारत क्या पूरे विश्व में उठाया जाता है, तो इसे बोलते हैं Undue Influence. नेक्स्ट बात आती क्या है, रिलेशनशिप between पार्टीज। दो जो पार्टी के बीच में रिलेशन होता है ना, रिलेशनशिप होना जरूरी है कि मतलब मम्मी बेटे हैं या पप्पा बेटे हैं तो उनके बीच में, या गुरु शिष्य हैं तो जरूरी रिलेशन होना। Coercion तो बोलता है भैया ऐसा कोई जरूरी चीज नहीं है Coercion में कि रिलेशन होना चाहिए, not necessary. भैया कभी एक भाई दूसरे भाई को गन पॉइंट पे भी कनपटी पे बंदूक रख के अपनी प्रॉपर्टी उसका लिखा सकता है, अपने नाम कर सकता है, बट जरूरी नहीं, कोई थर्ड पर्सन भी, स्ट्रेंजर भी कर सकता है हमारे साथ, है ना। तो इसलिए Coercion में रिलेशन होना जरूरी नहीं है, बट Undue Influence में रिलेशन होना अति आवश्यक है, एब्सोल्युटली नेसेसरी। क्यों नेसेसरी है? क्योंकि अगर हम Undue Influence के अंदर रिलेशन नहीं रहेगा तो फिर मोरल इमोशनल अत्याचार कैसे, एक गर्लफ्रेंड अपने बॉयफ्रेंड को इमोशनली अत्याचार कैसे करेगी? अगर उनके बीच में रिलेशन होगा तो ही करेगी ना। पेरेंट्स अपने बच्चे के साथ इमोशनल अत्याचार कब करेंगे? जब उनके साथ रिलेशन है ना। पेरेंट्स बाप बेटे का, ठीक है, चलो नेक्स्ट बात आते हैं एक्सरसाइज बाय हुम, कौन करेगा। Coercion need not proceed from the promiser, जरूरी नहीं प्रोमिसर ही करे या प्रोमिसर के थ्रू डायरेक्ट हो अगेंस्ट प्रोमिसर, हो सकता है it can be used even by a stranger to the contract. Third party stranger भी इसमें आ सकता है, वो भी इसमें इन्वॉल्व हो सकता है। ठीक है, तो कोर्जन में थर्ड, इवन थर्ड पार्टी आ सकता है, बट Undue Influence में सामने वाली पार्टी करता है। Always always exercise between the contract parties to the contract, जिनके बीच में वो चीज़ होता है ना वही दोनों इन्वॉल्व हो सकते हैं। जैसे टीचर स्टूडेंट के बीच में है तो थर्ड पार्टी उसमें नहीं आएगा, लेकिन कोर्जन में थर्ड पार्टी भी आ सकता है। जैसे आपने पुरानी पिक्चर वगैरह देखा रहेगा कि क्या होता है, ठाकुर के ठाकुर होते हैं और ठाकुर हीरो को मरवाने के लिए सुपारी देते थर्ड पर्सन को, भैया जाओ उसको ठोक डालो। तो कोर्जन उस, उसको भी बोला जाता है, मतलब क्या कि कोई थर्ड पार्टी भी हो सकती है जिसका उस केस से कोई ताल्लुकात नहीं था, फिर भी वो बीच में टांग लड़ाई, अपना काम किया, पैसा लिया, चला गया। और Undue Influence में ऐसा नहीं, Undue Influence में क्या होता है भैया, इमोशनल अत्याचार, सामने वाले प्रोमिसर जो सामने वाला प्रॉमिस करा वही करता है। नेक्स्ट बात आती है एनफोर्सेबिलिटी। एनफोर्सेबिलिटी कोर्जन में क्या होता है, एनफोर्सेबल होना मतलब लागू होना। तो यहाँ पे एनफोर्सेबिलिटी देखा जाए तो दिस कॉन्ट्रैक्ट इज वॉइडेबल, क्यों? एट द ऑप्शन। वॉइडेबल कब है? At the option of the party whose consent has been obtain by the coercion. Coercion के थ्रू ऑब्टेन किया गया उसका फोर्सफुली, फोर्सफुली उसका कंसेंट लिया गया है, तो उसके पक्ष में ये बात होती है कि वो कॉन्ट्रैक्ट का केस कर सकता है या नहीं कर सकता, that is called voidable. And अगर Undue Influence की बात की जाए तो कॉन्ट्रैक्ट इज आइदर वॉइडेबल और द कोर्ट may set aside. ये एक वॉइडेबल भी हो सकता है या कोर्ट इसको सेट असाइड कर दे, भाई आपसी मामला देख लो तुम, और enforce in the modified form, या कुछ मॉडिफाइड टर्म्स एंड कंडीशन कुछ चेंज कर सकती है कोर्ट। ठीक है, नेक्स्ट बात आती है किसकी, position of benefit receive. Benefit भैया अगर कोर्जन है, दबाव बनाकर इलीगल तरीके से, अनलॉफुल तरीके से आप उसको फोर्सफुली प्रेशराइज करके कोई प्रॉपर्टी या कोई पैसा या कोई भी चीज़ ले लेते हो तो आपको उसको रिटर्न करना पड़ेगा या उसको बेनिफिट क्या रिस्टोर करना पड़ेगा। मतलब क्या, वही देखो, where the contract is resign rescinded by the aggrieved party as per, है ना, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट को रिसाइंडेड मतलब क्या, उसको तोड़ सकता है, है ना, कौन सा एग्राइड पार्टी मतलब जिसके साथ ये गलत हुआ है, एज पर द सेक्शन 64 क्या लिखा है, any benefit receive has to be restored back, restored back to the other party, उसके सामने रिस्टोर करना पड़ेगा। बट यहाँ पे क्या होता है, टीचर स्टूडेंट है तो क्या हो जाएगा भाई, the court has discretion to direct, court को पावर है, डिस्क्रिप्शन दे सकता है, है ना, to direct the aggrieved party to return the benefit whole और in part, not the give any direction और not to give any such direction. मतलब कोर्ट के पास ये अधिकार है कि वो डायरेक्शन दे भी सकता है और दूसरा क्या नहीं भी दे सकता है, उसकी मर्जी। ठीक है, डिस्क्रिप्शन दे सकता है, नहीं भी दे सकता।
ये तो रहा किसकी बात भैया, छह पॉइंट हमने देखा किसकी बात, Coercion और Undue Influence की। अब लगे हाथों बात किसकी आती है, सत्रह नंबर और अठारह नंबर। ये सत्रह और अठारह है। Fraud क्या है, सत्रह नंबर है और Misrepresentation अठारह नंबर पे आता है। तो Fraud और मिस, Fraud मिस में थोड़ा फर्क है। थोड़ा फर्क क्या है, Fraud में जानबूझकर गलती सामने वाला करता है, धोखा देने का इंटेंशन रखता है, बट Misrepresentation में इंटेंशन ऐसा कुछ नहीं होता है, बट गलती से उनको बेनिफिट मिल जाता है और सामने वाले को क्षति पहुंचती है, नुकसान पहुंचता है। तो देखो पहला बेनिफिट के बेसिस ऑफ डिफरेंस के अंदर पहला इंटेंशन क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है, to deceive the other party by hiding the truth. सच्चाई को छिपाकर सामने वाले को धोखा देने का मकसद होता है, उसे हम बोलते हैं Fraud. बट यहां पे क्या है, there is no such intention to deceive other party, कोई इंटेंशन नहीं होता उसको नुकसान पहुंचाने का, धोखा देने का, बट हो गया भाई, गलती से हो गया तो हो गया, है ना। तो मिसरिप्रेजेंटेट करता है वो, जिसको सच्चाई पता ही नहीं थी और ऐसा किया उसने। नेक्स्ट बात आती क्या, नॉलेज ऑफ ट्रूथ। सच्चाई जानने के बाद क्या होगा भाई, the person making the suggestion believe that the suggest statement as untrue. उसको पता होता है ये चीज गलत है, फिर भी वो सजेशन देता है, कर ले कर ले भाई, कर ले कर ले, तो वो क्या है, Fraud कर रहा है तुम्हारे साथ। और दूसरा द ये Misrepresentation क्या, person making the statement believe it is true although it is not true. उसको लगता है Misrepresentation के अंदर सामने वाले को लगता है, प्रोमिसर उसको बोलते हैं, प्रोमिसर प्रोमिसी जिसको कर रहा है, उसको लगता है कि भाई ये चीज सही है, बट एक्चुअली वो चीज़ सही नहीं होती। एक होता है देखो Fraud क्या होता है, तुम्हें पता है कि वो चीज़ गलत है, फिर भी तुम उसको क्या कर रहे हो भाई, बोल रहे हो नहीं नहीं सही है कर ले। और Misrepresentation में क्या होता है, तुम्हें पता है वो चीज़ सही है बट एक्चुअली में वो गलत होती है, है ना। तो आपकी आपकी उसमें कोई गलती नहीं है, एक तरीके से मिसरिप्रेजेंटेशन हो गया। जैसे मान लो ए ने बी को बोला कि भाई इस कंपनी में सी डायरेक्टर बन रहा है, और ए को पता चला था किससे, एम से, अपना पुराना एग्जांपल एम से पता चला था, बट उसमें डायरेक्टर कोई और बन गया, डी बन गया, सी नहीं बना, है ना। तो बी ऐसा नहीं बोल सकता तुमने मेरे साथ धोखा किया, तुम्हें पता था डी बनने वाला, नहीं, हमें तो पता चला एम से। तो ये चीज है यहाँ पे। नेक्स्ट बात आती क्या, rescission of the contract, rescission of the contract and claim for damage. Rescission मतलब कैंसिल कर देना, कैंसिल कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है क्या? जी बिल्कुल कर सकता है। इंजर्ड पार्टी उसके हाथ में डिपेंड करता है, जिसको दुख पहुंचा है, जिसको क्षति नुकसान पहुंची है, जिसके साथ धोखा हुआ है, वो बंदा उसको रेपुडेट कर सकता है, क्लेम कर सकता है डैमेज को Fraud में, बट Misrepresentation के अंदर can not claim the damage. Repudiate कर सकता है but can not claim damage, damage claim नहीं कर सकता। Injured party is entitled to repudiate the contract and sue for the restitution but not, थोड़ा बहुत डैमेज के लिए नहीं मांग सकता, बट थोड़ा बहुत बोलते हैं ना कि हमें मुआवजा दे दो भाई, तो वो दे सकते हैं, but claim can not claim for damage, damage के लिए वो क्लेम नहीं कर सकता है। फोर्थ पार्ट क्या है, means to discover the truth, means to discover the truth. अब देखो ये क्या होता है, बहुत अच्छी चीज है। देखो इसमें ना बेटा देखो, जो Fraud होता है उसमें क्या होता है, सामने वाला बंदा है, सामने वाला बंदा ऐसा नहीं बोल सकता अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को सच्चाई साबित करते हुए, अपने आप को सिक्योर करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए वो बंदा ये नहीं बोल सकता कि सामने वाला बंदा तो सच्चाई खोज ही रहा था, ये तो खोज ही रहा था। यही देखो क्या लिखा है, a party using the fraudulent act can not secure और protect himself by saying that the injured party had means to discover the truth. But यहाँ पे ऐसा कर सकता है क्या? Party can always plead that he, that the injured party had the means to discover the truth. उसके पास पूरा अधिकार था भाई, तुम खोजबीन करके ऐसा करना चाहिए था ना यार। मान लो इसका एग्जाम्पल हम नीचे पढ़ेंगे अभी, है ना। तो अभी मान लो बी है ना, बी को पता लगाना चाहिए ना डी बनेगा या सी बनेगा डायरेक्टर, हमारी बातों में क्यों आ गया? तो उसको पूरा अधिकार था सच्चाई जानने के लिए, नहीं जाना तो मैं क्या करूं, भरोसा क्या, मुझे भी तो नहीं पता था ना। ये Misrepresentation. नेक्स्ट बात आती क्या, देखो लीगल इफेक्ट ऑफ, ये अभी डिस्टिंक्शन ही चल रहा है समझो। Legal effects of agreement without free consent, section 19 क्या बोलता है, when the consent to agreement is caused by coercion, fraud, misrepresentation, the agreement is is contract voidable. ये आपको सबको पता है, चाहे वो Coercion हो, Undue Influence हो, Fraud हो, Misrepresentation हो, इसमें क्या होता है, क्या कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, वॉइडेबल होता है। एट द ऑप्शन किसके ऊपर, at the option of the party whose consent was so caused, जिसके साथ ये हुआ है। इसका एक्सेप्शन है, देखो क्या है एक्सेप्शन। Misrepresentation में है ना, बाय साइलेंट, चुप रहना, या fraudulent within the meaning of section 17 जो बोलता है, the contract is not voidable. Voidable कम नहीं होगा if the party whose consent was so caused that had the means of discovering the truth with ordinary diligence. उसके पास ऐसे कुछ टूल्स है जिसको वो डिस्कवर कर सकता था, सच्चाई जान सकता था, और फिर वो ऐसा किया, नहीं जाना, फिर कॉन्ट्रैक्ट बना लिया, जो भी किया, उस केसेस में ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल नहीं माना जाएगा। If such consent was caused by misrepresentation और by silence fraudulent within the meaning of section 17, the contract is not voidable if the party whose consent was so caused by had means of the discovering the truth with ordinary diligence. अभी इसी एक्सप्लेनेशन में सेक्शन 19 क्या बोलता है, एक्सप्लेनेशन 19 का, a fraud misrepresentation which did not cause the consent to a contract of a party on whom such fraud was practiced on, or to whom such misrepresentation was made does not render contract voidable. मतलब क्या कहते हैं, fraud या misrepresentation which did not causes the consent to the contract of the party whom Such fraud was practice. जो एक होता है ना, एक प्रैक्टिस किया गया फ्रॉड है, और दूसरा क्या होता है कि भाई उसको पता नहीं था, बस गलती से फ्रॉड हो गया। तो does not render a contract voidable. हम ऐसा जरूरी नहीं कि कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल हो जाए, मतलब क्या कुछ देखना पड़ेगा हमें कि वो चीज़ Misrepresentation के थ्रू हुई है या फ्रॉड के थ्रू हुई है, ठीक है। हम इन दोनों का एग्जाम्पल पढ़ते हैं जो इंस्टीट्यूट के बुक में, ये इंस्टीट्यूट के बुक से ही मैंने कंटेंट पढ़ाया। तो बेटा फ्रॉड का है और ये Misrepresentation का। फ्रॉड में क्या होता है देखो, A intending to deceive B, B को चीट कर रहा था, करने का इंटेंशन रखा है। अब रिप्रेजेंट दैट 500 माउंट, माउंट मतलब बोलते हैं ना मन, 500 मन, 40 किलो का एक मन होता है, of indigo are made annually at A's factory, एक फैक्ट्री में, and thereby induce B to buy the factory. और उसके लिए बी ने क्या किया भाई, फैक्ट्री खरीद लिया। The contract is voidable at the option of B. अब उसको पता चला ऐसा कुछ है ही नहीं। This is because when the consent or agreement is caused by coercion, fraud, misrepresentation, the agreement is contract voidable at the option of party whose consent was so caused. मतलब क्या, ए ने बी के साथ चीट करने का इंटेंशन रखा था और बी के साथ कोई एग्रीमेंट कर लिया, उसको झूठ बताया कि ऐसा ऐसा होता है बट ऐसा कुछ हुआ नहीं, तो बी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसके ऊपर केस ठोक सकता है या नहीं कर सकता, तो वॉइडेबल है। नेक्स्ट है Misrepresentation. दूसरा क्या है देखो, 35 नंबर एग्जाम्पल है इसका, इंस्टीट्यूट के बुक से ही है। A by a misrepresentation leads to B to believe erroneously, गलती से, that 750 ton of sugar is produced per annum at the factories of A, factory of A. B examine the accounts of factory and which should have disclosed, है ना। If ordinary diligence had been exercised by B, उसके बाद ऑर्डिनरी डिलीजेंस जो भी टूल्स था वो लगाया, देखा भाई हो सकता है कि नहीं हो सकता, that only 500 ton had been produced, उसको पता चला कि 500 टन ही प्रोड्यूस करता है। अब बी के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। Thereafter B purchase the factory, उसके बाद बी ने परचेज कर लिया। In this circumstances B can not reproduce the contract, repudiate the contract, मतलब बी कैन नॉट रेपुडिएट, नहीं कैंसिल कर सकता कॉन्ट्रैक्ट को, है ना, on the grounds of A's misrepresentation. ए के Misrepresentation पे हमें गुमराह करने में, ए ने जो गुमराह हमें किया है उसके बेसिस पे, क्योंकि हमने तो चेक किया, तो हम उसको रेपुडिएट नहीं कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, ठीक है। हम नेक्स्ट लेक्चर में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।